क्या आवाज़ आ रही है सबको? जल्दी बताएँ प्लीज़। आवाज़ आ रही है, वीडियो आ रही है सबको? आवाज़ सबको आ रही है, जल्दी बताएँ। आवाज़ क्लियर, सब कुछ क्लियर है? ओके। क्या पढ़ाया था जी बताइए, और आज क्या पढ़ाना है आपको? अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह पढ़ाना है, क्या बात है। तो अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह नहीं हुआ है ना जी? ठीक है, चलिए। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की बात चल रही है, आप देखिएगा। तो कल उस दिन तो बताया भी था शायद मैंने, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह बताया भी था आपको कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की बात करें तो जी हाँ दोस्तों, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग के टाइम पीरियड में हुआ था। और अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह जो governor general Lord Canning के टाइम पीरियड में हुआ था, इसके पीछे कई सारे फैक्टर रेस्पॉन्सिबल थे। बताया था ना जी, कई सारे क्या थे, फैक्टर रेस्पॉन्सिबल थे, जैसा कि आपको समझा चुका हूं, ठीक है ना। The revolt of 1857 was held during the time period of Governor General Lord Canning, याद रखिएगा, and there are so many causes behind this. इसके पीछे कई सारे फैक्टर क्या थे, उत्तरदायी थे, याद रखिएगा, ठीक है ना। तो जी हाँ दोस्तों, यदि यहाँ पे अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की बात किया जाए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की बात किया जाए तो जी हाँ दोस्तों, देखिए it's a very very most important. किसके टाइम पीरियड में हुआ था? तो जी हाँ दोस्तों देखिएगा, लॉर्ड कैनिंग के टाइम पीरियड में हुआ था। देखिएगा किसके समय दोस्तों, लॉर्ड कैनिंग के समय में अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था, याद रखिएगा। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछेगा, इसके पीछे कारण क्या थे? तो कारण पूछा जाए तो जी हाँ दोस्तों, पहला कारण क्या, तो जी हाँ दोस्तों देखिएगा, राजनैतिक कारण था। क्या था दोस्तों? राजनैतिक कारण था। पहला कारण क्या था जी? राजनैतिक कारण। और राजनैतिक कारण पिछली बार मैंने आपको बताया भी था, ठीक ना।
राजनीतिक कारण की बात करें तो जी हाँ दोस्तों देखिएगा, राजनीतिक कारण में पहला कारण क्या था जी? तो जी हाँ दोस्तों देखिएगा, कानपुर क्षेत्र में, कानपुर में याद देखिएगा, कानपुर क्षेत्र में नाना साहेब के पेंशन की समाप्ति कर दी गई थी। नाना साहेब याद रखिएगा, कानपुर क्षेत्र में नाना साहेब के पेंशन की समाप्ति की गई थी। किसकी दोस्तों? पेंशन की समाप्ति की गई थी। तो यहाँ से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक ना। साथ साथ में दोस्तों देखिए दूसरा क्या था जी? दूसरा सबसे मेजर कारण था, दूसरा सबसे मेजर कारण था, याद रखिएगा, यहाँ से आपसे पूछ सकता है दोस्तों, दूसरा सबसे मेजर कारण क्या था जी? दूसरा सबसे मेजर कारण था, पहला तो था कानपुर क्षेत्र में नाना साहेब के पेंशन की समाप्ति की गई थी। दूसरा सबसे मेजर कारण था अवध के क्षेत्र को, जी हाँ दोस्तों देखिएगा, अवध के क्षेत्र को कुशासन के आरोप में विलय कर लिया गया था। अवध के क्षेत्र को कुशासन, कुशासन में आता है यानी आप में शासन करने की क्षमता नहीं हो, कुशासन के आरोप में क्या कर लिया गया था? विलय कर लिया गया था, याद रखिएगा, ठीक ना। क्या कर लिया दोस्तों? विलय कर लिया गया था, याद है किसको? तो अवध के क्षेत्र को याद रखिएगा। तो यहाँ से अगर आपसे पूछा जाए, बिल्कुल आप लोग कर सकते हैं, अवध के क्षेत्र को कुशासन के आरोप में, के आरोप में याद रखिएगा, आरोप में क्या हुआ था दोस्तों? विलय कर लिया था, ठीक ना। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है। दूसरा जी याद रखिएगा, जी हाँ दोस्तों, तीसरा सबसे क्या था? आ, दोस्तों याद देखिएगा, doctrine of lapse policy, doctrine दोस्तों देखिए, यानी doctrine, doctrine of, doctrine of lapse policy बताया था दोस्तों आपको, लैप्स पॉलिसी, ठीक ना। डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स पॉलिसी दोस्तों देखिएगा, इसके कारण से जी हाँ दोस्तों क्या क्या, तो सतारा या देखिएगा, सतारा साथ साथ में क्या, तो झांसी, सतारा झांसी, नागपुर, नागपुर और साथ साथ में क्या, संबलपुर के क्षेत्र को कैप्चर किया गया था। संबलपुर के क्षेत्र को, संबलपुर के क्षेत्र को क्या किया गया था, तो क्षेत्र को विलय किया गया था, ठीक ना। पिछली बार यहीं तक लेक्चर हुआ था, मुझे लगता है यहीं तक ना हुआ था, यहीं तक लेक्चर हुआ था, बताइए, यहीं तक ना समझाया था आपको, यही ना समझाया था जी आपको, ठीक है ना। चले तो अठारह के विद्रोह की बात करें तो अठारह का विद्रोह के पीछे कारण क्या थे, तो कारण की बात किया जाए तो जी हाँ दोस्तों देखिएगा, राजनीतिक कारणों में कानपुर क्षेत्र में नाना साहेब के पेंशन की समाप्ति की गई थी, पहला चीज। दूसरा सबसे मेजर कारण क्या था, अवध के क्षेत्र को, अवध के क्षेत्र को कुशासन के आरोप में विलय किया गया था। और तीसरा सबसे मेजर कारण क्या था, doctrine of lapse policy, doctrine of lapse policy याद रखिएगा, जी हाँ दोस्तों याद रखिएगा, डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स पॉलिसी के द्वारा सतारा, झांसी, नागपुर और संबलपुर जैसे क्षेत्रों को कैप्चर किया गया था। जल्दी से कीजिएगा, आ, किसान आंदोलन, जनजाति आंदोलन, सामाजिक सुधार, सब होगा, सब होगा, सब होगा, सब होगा, सब होगा, ठीक ना। जल्दी से कीजिएगा, जल्दी से कीजिएगा अखिलेश कुमार जी, जल्दी से कीजिएगा। अठारह का विद्रोह गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग के टाइम पीरियड में, कारण क्या था? राजनीतिक कारण, कानपुर क्षेत्र में नाना साहब के पेंशन की समाप्ति, अवध के क्षेत्र को कुशासन के आरोप में विलय, ठीक ना। साथ साथ में doctrine of lapse policy, doctrine of lapse policy द्वारा जी हाँ दोस्तों सतारा, झांसी, नागपुर जैसे क्षेत्रों को कैप्चर किया गया था, ठीक ना। यहाँ तक क्लियर? आराम से करिए, कोई जल्दबाजी नहीं है। अच्छा, आप में से कोई बीपीएससी देने जा रहा है? बीपीएससी, बीपीएससी बोले तो सिविल सर्विस का, सब लोग तो ग्रेजुएट ना हो, बीपीएससी का फॉर्म भरे हो? कोई बच्चे का फॉर्म भरा है बीपीएससी? अरे बीपीएससी भर रहे हो कि नहीं भर रहे हो? हाँ हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर, हाँ सर। <laughs> कल से बीपीएससी या देखिएगा, कल से 25 जुलाई से, 25 जुलाई से या देखिएगा सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी का, सिक्सटी नाइन्थ बीपीएससी का जी हाँ दोस्तों देखिए बैच शुरू होने जा रहा है। बैच क्या होगा? शुरू होगा, ठीक है, बैच शुरू होगा। इसकी फीस है मात्र सत्रह सौ साठ रुपया फीस है। ऐप से लोगे सत्रह सौ साठ है और डिस्काउंट के लिए कोड क्या है? ये मेरा कोड है वाई टू फोर टू, ये Y two four two faculty code है, अगर किसी को लेना तो ले सकता है, ठीक है। ये सिविल सर्विसेज का Rahul Thakur ji civil service, BPSC civil service, ठीक ना, ठीक है। चलिए, डिस्काउंट के लिए कोड है वाई टू फोर टू, अगर किसी को यूज करना हो तो, अगर किसी को लगता हो कि यस मैं आपको अच्छा पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, और आप मेरे से चीजें सेटिस्फाई हो, तो आप ये कोड यूज कर सकते हैं वाई टू फोर टू, ठीक ना, Y two four two code करके ले सकते हैं। कल से शुरू करेंगे, ठीक ना। चलिए, तो राजनीतिक कारण क्या है जी? कानपुर क्षेत्र में नाना साहब के पेंशन की समाप्ति, अवध के क्षेत्र को कुशासन के आरोप में विलय, साथ साथ में दोस्तों देखिए डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स पॉलिसी के तहत दोस्तों देखिएगा, जी हाँ दोस्तों सतारा, झांसी, नागपुर क्षेत्र को कैप्चर किया गया। सर डिस्काउंट के बाद कितना डिस्काउंट? डिस्काउंट के बाद जो है ये 1760 का पड़ेगा अड्डा के ऐप पर, ठीक ना, कोड लगाने के बाद, ठीक है। डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स पॉलिसी समझाया तो था, डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स पॉलिसी द्वारा अगर कोई देसी रियासत है, मान लीजिए कि गुसिया, क्या नाम है आपका, गुसिया जी, मान लीजिए कि आप गुसिया हैं और आप जो है एडॉप्टेड हैं, यानी आप अपने माता पिता की एडॉप्टेड संतान हैं, तो आप एडॉप्टेड संतान है तो आपके माता पिता की जो आपकी पुश्तैनी संपत्ति है उसमें से आपका कोई राइट्स नहीं होगा।
और माता पिता के, जी हाँ दोस्तों, आ, जिस भी आ, कोई देसी रियासत होता था तो कोई भी जो देसी रियासत होता था राजा रानी के मरने के बाद सारी संपत्ति जो थी अडॉप्ट कर लेते या सारी संपत्ति कैप्चर करते थे। कौन? ब्रिटिशर्स, ठीक है ना। तो जी हाँ दोस्तों देखिएगा, अगर मान लीजिए राजा रानी मर गए और एडॉप्टेड सन है, एडॉप्टेड सन है या एडॉप्टेड लड़की है, ठीक है ना, तो उसको संपत्ति में अधिकार नहीं मिलेगा, ठीक है ना। तो वो संपत्ति किसकी हो जाएगी? तो ब्रिटिशर्स की हो जाएगी। अतः सतारा, झांसी, नागपुर जैसे क्षेत्रों को क्या कैप्चर किया गया था इस पॉलिसी के द्वारा। क्लियर है? हो गया जी सबका। आ, उसमें बीपीएससी में मैं यहाँ पे ज्योग्राफी पूरा पढ़ाऊंगा और History पूरा पढ़ाऊंगा, ज्योग्राफी और History पढ़ाऊंगा पूरा सब्जेक्ट, दो सब्जेक्ट मेरे पास है, ठीक है। क्या मैं आगे बढ़ूं? चले, बोथ लैंग्वेज होगा Vikram Kumar ji, both language, both language में होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अठारह के विद्रोह की बात करें तो इसके पीछे आर्थिक कारण भी थे। आर्थिक कारण में क्या था? अठारह के विद्रोह का आर्थिक कारण, इकोनॉमिक कॉज की बात चल रही है। किसकी बात चल रही है दोस्तों? इकोनॉमिक कॉज, याद रखिएगा, ठीक है ना, इकोनॉमिक कॉज। अठारह के विद्रोह का अगर इकोनॉमिक कॉज की बात करें, इकोनॉमिक कॉज क्या था? जी हाँ दोस्तों देखिएगा, आर्थिक कारण क्या था अगर इस पर चर्चा किया जाए। रिवोल्ट ऑफ 1857 की बात करें, जी हाँ दोस्तों देखिएगा, अठारह के विद्रोह की बात करें, रिवोल्ट ऑफ 1857 की बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या याद रखिएगा, याद रखिएगा अठारह के विद्रोह के आर्थिक कारणों में सबसे पहला कारण था, जी हाँ दोस्तों देखिएगा, ब्रिटिश लैंड रेवेन्यू पॉलिसी। क्या था दोस्तों? ब्रिटिश लैंड रेवेन्यू पॉलिसी, यानी कि ब्रिटिश भू राजस्व नीति। ध्यान समझिएगा, ब्रिटिश भू राजस्व नीति, ब्रिटिश जो भू राजस्व नीति थी ये इसके लिए उत्तरदायी था, ठीक है ना। जी हाँ दोस्तों देखिएगा, ब्रिटिश लैंड रेवेन्यू पॉलिसी की बात करें, ब्रिटिश लैंड रेवेन्यू पॉलिसी बात करें तो जी हाँ दोस्तों देखिएगा, ब्रिटिश भू राजस्व नीति इसके लिए क्या थी? उत्तरदायी थी। अब ब्रिटिश भू राजस्व नीति की बात करें तो यहाँ पे तीन तरह की पॉलिसी को अडॉप्ट किया गया था। कितने तरह की? तीन। दोस्तों देखिए यहाँ पे तीन तरह की पॉलिसी अडॉप्ट किया गया था। जी हाँ दोस्तों देखिएगा, पहला, पहला दोस्तों स्थायी बंदोबस्त, स्थायी बंदोबस्त था। स्थायी बंदोबस्त बोले तो परमानेंट सेटलमेंट, स्थायी बंदोबस्त, बंदोबस्त की बात चल रही है, ठीक ना। स्थायी बंदोबस्त इसकी जो शुरुआत किया था, इसकी शुरुआत किसने किया था? तो जी हाँ दोस्तों याद देखिएगा, लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था। लॉर्ड कॉर्नवालिस याद रखिएगा, इसने शुरू किया था। इसमें था क्या, इसमें था क्या, इसमें दोस्तों याद देखिएगा, जमींदार जो था, जमींदार ये भूमि का मालिक था। जमींदार क्या था? भूमि का मालिक। कोई दिक्कत तो नहीं है, भूमि का मालिक होता था। ठीक है, समझने का प्रयास करिएगा। जैसे मान लीजिए, मान लीजिए दोस्तों, मान लीजिए दोस्तों, ये एक जमींदार है, मान लीजिए हिमांशु है, ये हिमांशु है, ठीक है ना, और जो हिमांशु है ये क्या एक जमींदार है। क्या दोस्तों? जमींदार, कोई दिक्कत नहीं है। ये हिमांशु है दोस्तों, याद देखिएगा, ये हिमांशु क्या एक जमींदार है, कोई दिक्कत नहीं है। ये हिमांशु भाई, हिमांशु जी क्या है, ये ये एक जमींदार है, ठीक है ना। अब यहाँ पे मान लीजिए ये किसान है, ठीक है, ये कौन है? किसान है। अरे क्लियर है, किसान। अब जमींदार जो होता था, जो जमींदार है ये भूमि का मालिक होता था। ये भूमि का क्या है? मालिक है, ठीक है। और ये भूमि मान लीजिए भूमि है, इस भूमि पर किसान क्या कर रहा है? ये खेती कर रहा है। खेती कौन कर रहा है? ये कर रहा है, ठीक है। तो जमींदार इस भूमि का मालिक है, जमींदार ये भूमि का मालिक है, ध्यान समझिएगा, ये जमींदार इस भूमि का मालिक है और किसान क्या कर रहा है? खेती कर रहा है। तो ये जमींदार जाके कह रहा कि एक किसान भाई, एक किसान भाई हमरा के द, हमरा के लगान द, यानी ये फसल उगाए हैं, ये फसल उगा लिए हैं यहाँ पर, अब फसल उगाए हैं तो इनसे क्या मांग रहा है? लगान। तो मान लीजिए इसने 100 केजी गेहूँ दे दिया, ठीक है ना, 100 केजी गेहूँ दे दिया। अब 100 केजी इसे क्या मिल गया? लगान मिल गया। लगान बोले तो भू राजस्व, ठीक है ना। अब 100 केजी लगान मिल गया ना जी, इसके पास 100 केजी लगान मिल गया, ठीक है ना। इसका चेहरा देखिए कितना मुस्कुराहट आ गया, चेहरे पे मुस्कुराहट है, ठीक है, क्योंकि 100 केजी लगान मिल गया। अब इसका दोस्तों देखिएगा 89% किसको देगा? ये ब्रिटिश को दे देगा। किसको दे देगा दोस्तों? ब्रिटिश को दे देगा। और इसके पास कितना बचा? इसके पास, इसका पास बचा 11%, ठीक है ना। तो 11% कौन रखेगा? जमींदार। क्लियर हो गया? यही जमींदारी, यही भू क्या था? स्थायी बंदोबस्त था। डन है। ये जो जमींदार था हिमांशु, ये भूमि का मालिक था, ये भूमि का मालिक था। इस किसान से इसने लगान वसूल किया, लगान इसके पास आ गया। मान लीजिए एक एग्जाम्पल के तौर पर 100 केजी अनाज ले मिल गया इसको, लगान के रूप में मिला, तो इसका 89% किसको देगा? ब्रिटिश को। और 11% खुद भी तो रखेगा, खाएगा ना, अरे खाएगा कि नहीं? अब ये जमींदार जो है, जमीन, ये जो जमींदार भाई है, ये जो जमींदार भाई है, अभी सोचता था कि अरे किसानवा को ना नोच लिया जाए, इसको नोच करके खा जाए इसको जो है।
इसको नोचना, घसोट लिया जाए इस किसान को। काहे कि अगर मान लीजिए ई अगर 100 केजी के बदले 200 केजी वसूल करता तो इसका हिस्सा कितना आ जाता? इसका तो डबल हिस्सा ना इसको मिलता। अरे इसको डबल मिल जाता। अरे ये सुनो, अगर मान लीजिए 100 केजी के बाद नोच करके, घसोट करके और किसी तरह से भी इसको लूट करके इसे 200 केजी अगर ले लेता वो लगान, ठीक है, तो ब्रिटिशर्स को तो 89 जाता है, इसको भी तो ज़्यादा मिलता अनाज, मिलता कि नहीं मिलता? तो ये इसका क्या कर रहा है? शोषण। ये बेचारा क्या हो रहा है? शोषित हो रहा है। क्या हो रहा है दोस्तों? शोषित हो रहा है, ठीक है ना। तो अब जो एक बेटवा सब जो है, ये इसका चुन्नू मुन्नू, ये चुन्नू मुन्नू है, ये इसका बेटवा है। ये सब चुन्नू मुन्नू का गुस्साएगा नहीं? बताओ, ये चुन्नू मुन्नू है सब गुस्साएगा ना? अरे इसको खिसियाएगा कि नहीं ये कि मेरे बापुआ को लूट रहा है, लूट रहा है <laughs> तो खिसियाएगा। और ये सब कहाँ पे है? मिलिट्री में है। ये सब कहाँ पर है? मिलिट्री में है। समझ में आ रहा है? चुन्नू मुन्नू कहाँ है? तो सेना में भर्ती है, ठीक है। तो चुन्नू मुन्नू कह रहा है कि रे मेरा बपुआ से बहुत लूटता है सब अंग्रेजवा, समझ में आया? तो ये सब कहाँ है? गुस्से के अंदर, अंदर अंदर ही क्या गुस्सा भरा हुआ है, समझ में आया ना? गुस्सा भरा हुआ है, कब गोली चला के मार देगा सब ब्रिटिशर्सों को पता नहीं, ठीक है। तो ये पूरी तरह से था, गुस्से में था, समझ में आ गया? तो अब आपको मुझे लग रहा है समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो ये जो था, ये जो स्थायी बंदोबस्त था, इसकी शुरुआत लॉर्ड कॉर्नवालिस ने किया था। और स्थायी बंदोबस्त में कौन? जमींदार भूमि का मालिक था। और जमींदारवा क्या करता था? किसानवा सबसे लगान लेता था, ठीक है। और उसका 89 परसेंट ब्रिटिश को देता था और 11 परसेंट किसके पास? अपने पास रखता था। अरे क्लियर हो गया? बताइए, सबका डन हुआ? सबका डन हुआ। दूसरा देखिए, याद देखिएगा, दूसरी व्यवस्था थी रैतवाड़ी। रैतवाड़ी याद देखिए, ठीक ना। कौन सी व्यवस्था थी? रैतवाड़ी व्यवस्था थी, ठीक ना। रैतवाड़ी, ठीक ना, रैतवाड़ी, रैतवाड़ी व्यवस्था थी, ठीक है। अब रैतवाड़ी व्यवस्था में क्या था? इसमें किसान भूमि का मालिक था। किसान जो था क्या करता था? ये किसान इसमें भूमि का मालिक था, भूमि का मालिक। कोई दिक्कत तो नहीं है? बोले ना जी। इसकी शुरुआत किसने है? इसकी शुरुआत मुनरो ने करी थी। मुनरो के द्वारा दोस्तों देखिएगा, मुनरो ने इसको क्या किया था? शुरू किया था, ठीक ना। दक्षिण भारत में, साउथ इंडिया में मुनरो के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी। अब इसमें क्या था? मान लीजिए ये एक, एक ये जो है, मान लीजिए दोस्तों ये कौन है? ये कौन है? किसान है, ठीक ना। ये किसान है। अब की वह किसान कौन है? इस किसान का नाम क्या है? ये किसान है। इस किसानवा का नाम क्या है? इस किसानवा का नाम है प्रियंका। मान लीजिए प्रियंका है, ठीक ना। ये प्रियंका जी हैं और ये क्या है? एक किसान है, ठीक ना। ये किसान है, ठीक है। ये किसान याद रखिएगा, ठीक है ना।
अरे क्लियर है, क्या है ये जी? किसान है, ठीक है ना, याद रखिएगा ये किसान है, खेती करता है, करती है, खेती करती है, खेती करके अपना गुजारा चल, चलाती है। कौन? ये प्रियंका जी क्या है? किसान है। अब इनके पास एक जमीन है, इस जमीन है, इस जमीन पे इन्होंने एक फसल उगा लिया, ठीक है ना। इन्होंने क्या उगाया? जमीन पे फसल उगा लिया, ठीक है। अब ये जो ब्रिटिश में एक अधिकारी है, ये ब्रिटिश कौन है? ये अधिकारी है, ठीक है ना। ये कौन है जी? ब्रिटिश एक अधिकारी है, ये ये ब्रिटिश अधिकारी है, ठीक है ना। अब ब्रिटिश अधिकारी, जो ब्रिटिश अधिकारी है मान लेते हैं, ठीक है ना, ये जो ब्रिटिश अधिकारी है ये आकर कह रहा है कि ये प्रियंका जी आपने खेती तो आपने बहुत अच्छा किया है, वाह क्या फसल उगी है, इतना शानदार आप खेती करती हैं, बताइए, ठीक है ना। तो अब प्रियंका जी डर रही है कि ये जो है कहा ना करी कि हमरा से लगान मांगी, ठीक है। तो प्रियंका जी कहने की देखिए यहाँ पे रैयतवाड़ी व्यवस्था है, ठीक है ना। कौन सी व्यवस्था है? रैयतवाड़ी है। तो रैयतवाड़ी व्यवस्था में जमीन का तो मालकिन मैं हूं और मैं खेती भी कर रही हूं, मैं खेती भी कर रही हूं, ठीक है। तो ब्रिटिशवा कह रहा है कि मैडम, मैडम प्रियंका आप घबराए नहीं, मैं भूमि को माप करके लगान लूंगा। कैसा लूंगा? माप करके। तो इस व्यवस्था में क्या था, भूमि को माप करके लगा लिया जाता था। भूमि को माप करके, देखिएगा, माप करके क्या लगान लिया जाता था, है ना। अब प्रियंका जी क्या हो गई, खुश हो गई, बिल्कुल खुश हो गई पूरी तरह से कि चलो कम से कम जो है ये क्या कर रहा है, भूमि को माप करके लगा ले रहा है। ये प्रियंका की सबसे अच्छी भूमि है, सबसे अच्छी भूमि है, सबसे अच्छी भूमि है, ठीक ना। यहां से ब्रिटिशर्स को मिल गया 50 केजी लगान, ठीक ना, 50 केजी मिल गया। यहाँ उत्पादन कितना हुआ था, 100 केजी हुआ था और 100 केजी में 50 केजी ब्रिटिशवा ले गया, ठीक है ना। अब मान लीजिए प्रियंका जी का एक और जमीन है, एक और जमीन है, यहाँ पर भी एक फसल उगा रही है, यहाँ पे भी इन्होंने फसल उगाया, इनके पास दूसरी जमीन थी, यहाँ पैदावार 60 केजी हुआ, कुल पैदावार यहाँ पे कितना हुआ, कुल यहाँ पे 60 केजी पैदावार हुआ, ठीक है ना। अब कुल पैदावार जो है कितना हो गया, 60 केजी, 60 केजी यहाँ से उत्पादन हुआ। तो ब्रिटिशवा कितना रखेगा, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी कितना रखेगी, तो 60 में से कितना रखेगी, 50 केजी रखेगी, ठीक है ना। तो 50 केजी तो यहाँ पे भी लिया था और यहाँ पे भी 50 केजी ले लिया, तो प्रियंका जी के पास तो 10 केजी ना बचा। अब प्रियंका जी क्या कर रही हैं, रो रही हैं, खूब रो रही हैं, खेती करने के बाद खूब रो रही हैं, कह रही अरे बाप रे बाप, ये तो ब्रिटिशवा हमका लूट लिया, ये तो हमका लूट लिया जी, काहे कि 100 केजी यहाँ था तो यहाँ तो 50 केजी ले गया, तो यहाँ तो 50 केजी बच गया। तो चेहरे पर मुस्कुराहट थी, लेकिन यहाँ पे जो इनकी खराब ज़मीन थी तो यहाँ पे साठ केजी हुआ तो साठों में भी पचासे केजी ले रहा है। चाहे अच्छा भूमि हो, चाहे घटिया भूमि हो, उसे कोई लेना देना नहीं है। समझ में आ रहा है ना? बराबर लगान ले रहा है। तो एक जगह पे चेहरे पे खुशी थी और एक जगह चेहरे पे क्या मायूसी आ गई, यही थी रैतवारी व्यवस्था। तो ये नाराज़ होगी कि नहीं? नाराज़ होगी कि नहीं? तो इसने का उठा लिया? इसने इसका बटवा बेचवा सब जो है, ये सब का उठा लिया? गन उठा लिया, गन। गन उठा, हथियार उठा लिया कि अब तो मार मार करके पीटेंगे किसको? ब्रिटिशर्स को। अरे क्लियर हुआ? अरे समझ में आ गया सबको? अरे समझ में आया कि नहीं? रैतवारी समझ में आ गया सबको? रैतवारी सबको समझ में आ गया? <laughs> रैतवारी समझ में आया कि नहीं बताइए पहले। तो रैतवारी व्यवस्था में, रैतवारी व्यवस्था में ब्रिटिशवा क्या करता था? भूमि को माप करके तो लगान लेता था, भूमि को माप करके लगान लेता था, लेकिन घटिया भूमि पर भी बराबर और अच्छी भूमि पर भी उतना ही लेता था। जो अच्छा ज़मीन था उससे भी पचास प्रतिशत और जो घटिया भूमि था उससे भी पचास प्रतिशत। तो ज़ाहिर सी बात है, ज़ाहिर सी बात है कि जो एक बार ज़मीन को माप लिया और कहा कि ए जी सौ केजी में पचास केजी दे दी ही, और वहाँ साठ केजी बा उनमें से भी पचास केजी दी ही। तो मैं कहा कि ज़मीन को माप करके लगा, भैया कौन सा घटिया कौन सा अच्छा, इससे ब्रिटिश को लेना देना नहीं था, इसको ब्रिटिश से कोई लेना देना नहीं था। वो बराबर लेता था कि पचास केजी इस खेत से और पचास केजी उस खेत से ले लिया जाए। अब कितना उत्पादन हुआ हम नहीं जानते हैं। तो ज़ाहिर सी बात है ये जो किसान थी प्रियंका, ये खूब शोषित हुई है ना, इसका खूब ज्यादा जो है आर्थिक शोषण किया गया। तो इसका जो जो आने वाली पीढ़ी थी या सब बचवा सब था, वो सब क्या कर लिया, हथियार उठा लिया कि एकरा ब्रिटिशवा के मारल जाए अब। अरे समझ में आ गया? समझ में आया कि नहीं? अरे सबको समझ में आ रहा है, इतना अच्छा समझ में आ रहा है आपको। चले तो स्थायी बंदोबस्त में जमींदार भूमि का मालिक था, रैतवारी में कौन, किसान भूमि का मालिक था। यहाँ पे जमीन को माप कर लेते थे, याद रखिएगा, ठीक ना। चलिए I hope यहाँ तक क्लियर हो गया, सबको समझ में आ गया, सबका क्लियर, सबका क्लियर, सबका क्लियर, सबका क्लियर, सबका क्लियर, सबका क्लियर, सबका क्लियर है। सब कभी नहीं भूलेगा सर, क्या <laughs> बात है प्रियंका जी, आप तो कभी नहीं भूलेंगे मुझे लगता है। <laughs> सब लोग भूल जाएगा लेकिन भूल जा भुला जाएगा, लेकिन आप नहीं भूलेंगे, don't worry, ठीक ना, ठीक है। चलिए तो यहाँ तक मुझे लगता है पूरा क्लियर रहे, स्थायी बंदोबस्त क्लियर हुआ, रैतवारी क्लियर हुआ। तीसरा एक और था क्या, महलवाड़ी, महलवाड़ी याद रखिएगा, महलवाड़ी व्यवस्था, ठीक ना, महलवाड़ी व्यवस्था थी, ठीक है। इसकी शुरुआत जो किया था हाल्ट मैकेंजी ने किया था, हाल्ट मैकेंजी, हाल्ट मैकेंजी था। हाल्ट मैकेंजी ने इस व्यवस्था की शुरुआत की थी। हाल्ट मैकेंजी की बात की, जो शुरुआत किया था हाल्ट मैकेंजी ने, सॉरी, ये जो हाल्ट मैकेंजी ने शुरू किया था, इसमें ग्राम पंचायत किसानों से लगान वसूल करते थे। जो ग्राम पंचायतें थी, ग्राम पंचायत वो किसान से लगान लेती थी और ब्रिटिशर्स को देती थी। बस इतना क्लियर है। यानी कि दोस्तों सबसे खतरनाक यही दोनों था, स्थायी बंदोबस्त, रैतवारी और तीसरा महलवारी। ये तीनों व्यवस्था ने ब्रिटिशर्स का, ब्रिटिशर्स ने खूब भारतीयों का आर्थिक शोषण किया था। तो जब आर्थिक शोषण किया तो सभी सैनिक जो थे, कहीं ना कहीं कोई जो किसान था उसका बेटवा सब जो था सैनिक था, तो स्वयं किसान खेती भी कर रहा है और साथ साथ में सेना में युद्ध भी कर रहा है। तो सारी चीजें एक दूसरे से क्या हो गई, कोरिलेट हो गई। और जब एक दूसरे से कोरिलेट हो गई तो अठारह का विद्रोह सैनिकों के द्वारा देखा गया था। I hope यहाँ तक क्लियर हो गया। यानी कि दोस्तों यहाँ देखिएगा, अगर यहाँ पे आर्थिक कारण की बात करें, आर्थिक कारण की बात करें तो याद रखिएगा आर्थिक कारण दोस्तों पहला क्या बताया आपको, तो ब्रिटिश भू राजस्व नीति, यहाँ तक तो क्लियर हो गया। ब्रिटिश क्या था दोस्तों, भू राजस्व नीति, भू राजस्व नीति, ठीक है ना, भू राजस्व नीति सबसे मेजर कारण था। इसमें तीन व्यवस्था थी, पहला कौन सा, स्थायी बंदोबस्त था, स्थायी, स्थायी बंदोबस्त था, ठीक है ना, ये क्लियर हो गया सबको, स्थायी बंदोबस्त था। दूसरा कौन सा, तो रैतवाड़ी था, याद रखिएगा, रैतवाड़ी, रैतवाड़ी व्यवस्था था। तीसरा कौन सा, तो जी हाँ दोस्तों याद रखिएगा, महलवाड़ी, महलवाड़ी व्यवस्था, ठीक है ना, रैतवाड़ी और महलवाड़ी, कोई दिक्कत नहीं है। आर्थिक कारण में पहला कारण था। दूसरा कारण की बात करें तो दूसरा कारण कौन सा था जी, तो जी हाँ दोस्तों याद रखिए हस्तकरघा उद्योग का पतन। हस्तकरघा, हस्तकरघा समझ में आता है, handicraft industry, destruction of handicraft industry, you can say that. हस्तकरघा उद्योग का पतन, हस्तकरघा उद्योग का क्या कर दिया, पतन कर दिया, ठीक ना, पतन हो गया था हस्तकरघा उद्योग का। क्या होता है जी, पतन। जैसे मान लीजिए ये एक, ये जो है कौन, एक जुलाहा है, ये कपड़ा बुनने का काम करता है। किसका काम करता है, ये कपड़ा बुनता है, ठीक ना, ये कपड़ा बुनने का काम करता है, बुनने का, ठीक ना, कपड़ा बुनने का कार्य करता है, कार्य करता है, ठीक ना, कार्य करता है, ठीक ना। इसका नाम क्या है जी, इसका नाम है दोस्तों देखिएगा, इसका नाम रख देते हैं क्या, जी हाँ दोस्तों देखिएगा, इसका नाम रोहित है, ये रोहित है। रोहित का काम क्या है जी, तो रोहित भाई क्या करते हैं, कपड़ा बुनने का काम करते हैं। ये सब ब्रिटिशवा है, सब ये सब ब्रिटिश है। ये जो ब्रिटिश है, ये ब्रिटिश क्या कर रहा है, ये क्या दे रहा है जी, ये कच्चा धागा देता है, कच्चा, कच्चा धागा दे रहा है, ठीक ना। अब कच्चा धागा दे रहा है, ठीक है, ये रोहित भाई गए ब्रिटिश से कहा कि ए ब्रिटिश कच्चा धागा दी ही ना, तो इसे कच्चा धागा ले लिया, तो पता चला कि सौ रुपए का कच्चा धागा दिया, सौ रुपए का कच्चा धागा दिया, ठीक है ना। अब सौ रुपए का कच्चा धागा दिया, अभी कपड़ा उपड़ा बुन करके तैयार करके जब मार्केट गया तो मार्केट में कहा ये कपड़ा तीन सौ रुपए का बेचूँगा, कपड़ा कितने रुपए बेच रहा है, तीन सौ रुपए का, ठीक है ना। और यही कपड़वा तीन सौ रुपए वाला कपड़वा ब्रिटिशवा कितना बेच दे रहा है, पचासी रुपया में, पचास रुपए में बेच रहा है। तो ये क्या करेगा, ये क्या करेगा, अपने सर पे माथा पीटेगा ना, अपने सर पे माथा पीटेगा कि नहीं कि ये मैंने क्या कर दिया, क्या कर दिया, समझ में आ रहा है। एकरा से जाके कच्चा धागा ले रहा सौ रुपया में, ये कपड़ा बुन करके ले गया, ये ले गया कपड़ा बुन करके ले गया, कहाँ पे मार्केट में कहा तीन सौ रुपए में कपड़ा खरीदिए, तीन सौ रुपए में, ठीक है। तो वहाँ पर एक, एक वो पहुँचा, कहा कि रे बुद्धू तू काहे तीन सौ में बेच रहा, पचास रुपया में तो अच्छा खासा कपड़ा मिला ताटे, समझ में आया? तो तीन सौ रुपया में कोई खरीदी है कर, एक कपड़ा खरीदी, ठीक है ना। ये का हो गई, बर्बाद हो गई। तो हस्तकरघा उद्योग का क्या हुआ, पतने हो गया, सब के सब जो है हस्तकरघा उद्योग बंद होना शुरू हो गए। तो जब हस्तकरघा उद्योग बंद हुआ तो बेरोजगारी फैल गई, और जब बेरोजगारी फैलने लगी तो लोग बाग लूटपाट करना शुरू कर दिए, मारकाट करना शुरू कर दिए, विद्रोह करना शुरू कर दिए। क्लियर है? अरे क्लियर हुआ। हस्तकरघा हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्री, हैंडलूम्स जो हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज थी वो भी क्या हुआ, जो हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज थी वो क्या हो गया, सब फेल हो गया। यानी दोस्तों याद देखिएगा, यानी ब्रिटिश भू राजस्व नीति हो गया, हस्तकरघा उद्योग का पतन हो गया, ठीक है। तो मुझे लगता है दोस्तों यहाँ तक तो सबका क्लियर हो ही गया होगा, मुझे लगता है यहाँ से तक तो कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, ठीक है ना। पूरा समझ में आ रहा है सबको? इकोनॉमिक कॉज में तीसरा कॉज था क्या? तो जी हाँ दोस्तों देखिएगा, ग्रामीण ऋणग्रस्तता, विलेज इंडेप्टेडनेस, विलेज इंडेप्टेडनेस, ठीक है ना, विलेज इंडेप्टेडनेस, ग्रामीण ऋणग्रस्तता, ठीक है। ग्रामीण ऋणग्रस्तता याद रखिएगा। ब्रिटिश भू राजस्व नीति में स्थायी बंदोबस्त था, रैतवारी था, तीसरा महलवारी। महलवारी व्यवस्था में ग्राम पंचायत किसानों से लगान वसूलता था और ब्रिटिशर्स को देता था। महलवारी व्यवस्था में ग्राम पंचायत किसानों से लगान लेता था और ब्रिटिशर्स को देता था। क्लियर हो गया। दूसरा कारण था हस्तकरघा उद्योग का पतन, I hope यहाँ तक क्लियर हो गया। और तीसरा था ग्रामीण ऋणग्रस्तता। अब जैसे ग्रामीण ऋणग्रस्तता क्या था, जैसे मान लीजिए, मान लीजिए दोस्तों ये एक जो है ये किसान है, ये किसान का नाम क्या है, ये कौन सा किसान है, ये किसान है दोस्तों, याद देखिएगा, ये किसान है मीना जी किसान, ये मीना नाम की कोई है जो क्या, मीना नाम की कोई है जो क्या है, किसान है, फार्मर है। क्या दोस्तों फार्मर बना देते हैं इसको, ठीक है ना। अभी जो फार्मर है, एक और आँख बना देते हैं, ये फार्मर है, ठीक है ना। अब ये क्या करते हैं, खेती वेती करती है ये, ठीक है। अब इसका खेत हुआ, ये इसका खेत पड़ गया, ठीक है ना। अब ये खेत है, ये खेत में जो है यहाँ पे दोस्तों क्या है, सन है, ठीक ना। खूब गर्मी पड़ रहा है, सूरज भगवान खूब गर्मी पैदा कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं जी, गर्मी पैदा कर रहे हैं, ठीक ना। तो यहाँ पे इनका फसल है, ये क्या है, इनका फसल है, ठीक ना। अभी जो फसल है पूरी तरह से क्या हो गया, मुरझा गया बेचारा, सारा का सारा फसल क्या हो गया, गर्मी के कारण क्या हो गया, नष्ट हो गया। क्या हो गया जी, नष्ट हो गया। और बरसात जो है, बरसात जो था, बादलों से पानी जो बरसा ही नहीं, बान बादल से जो बादल था, बादल से क्या हुआ, पानी बरसा ही नहीं, पानी बरसा ही नहीं, सब गर्मी के मारे पूरा फसल क्या हो गया, नष्ट हो गया, ये बर्बाद हो गई। काहे बर्बाद हो गई, क्या कि पूरा का पूरा फसल क्या हो गया, नष्ट हो गया। समझ आ गया। अब जब नष्ट हो गया तो ये जो ब्रिटिशवा था सब, ये जो ब्रिटिशवा था, ये ब्रिटिशवा क्या कह रहा है, ये ब्रिटिशवा के चेहरे पे मुस्कुराहट देखिए। ब्रिटिशवा आके कह रहा है कि ए मीना जी, हमका लगान चाहिए, चाहे तुम्हारे खेत में घास उगा हो, चाहे कुछ भी उगाया हो आपने, हमें इससे कोई मतलब नहीं है, हमें लगान चाहिए। ठीक है। अब ब्रिटिश जो है क्या कह रहे हैं कि हमें लगान दीजिए, लगान, खेती का लगान दीजिए। अगर आपके खेत में घास का एक तिनका भी उगा मिल गया, अगर आपके खेत में घास का एक तिनका भी उगा मिल गया तो मुझे लगान चाहिए। ये बेचारी रोने लगी कि अब क्या करूं, ये रोने लगी क्या कि ब्रिटिश क्या कह रहा है, लगान मांग रहा है कि लगान चाहिए, फसल नष्ट हो चुकी है, गर्मी के कारण फसल नष्ट हो गई। अब ये बेचारी क्या कर रही है, तो एक यहाँ पे एक साहूकार महाराज है, एक साहूकार है, ठीक ना, ये सूद पे पैसा देते हैं, क्या देते हैं, सूद पे, सूद पे क्या देते हैं, सूद पे क्या देते हैं जी, सूद पर पैसा देते हैं, पैसा, ठीक ना, सूद पर पैसा देते हैं। तो प्रियंका जी गई इनके पास, कहा कि जमीनवा गिरवी रख ली, ये जमीनवा का करी, गिरवी रख ली, गिरवी, ठीक बानू, कहा कि बेटी जिए नहीं के देत। अब जमीन इसके पास गिरवी हो गया है, ये पूरा का पूरा जमीन इसके पास गिरवी है और बदले में इसने क्या दे दिए, इसको पैसे दिए। जब पैसे दिए तो इसने इसको क्या दिया, लगान दिया। क्लियर हुआ? अरे हाँ है ना, ठीक है। तो ये बेचारी कर्ज में फंस गई ना, अरे कर्जा में फंस गई कि ना जी, कर्जा में फंसी कि नहीं बताइए। अरे क्लियर हो गया सबका? ये कर्जा में क्या हो गया, फंस गई है, ये कर्जा में फंस गई। तो इसके बाद क्या, ग्रामीण ऋणग्रस्ता हो गया। देखते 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 सबका आर्थिक शोषण क्या हो गया, शुरू हो गया। सबका आर्थिक शोषण किया किसने, ब्रिटिशर्स ने, ठीक है। तो जी हाँ दोस्तों देखिएगा, जी हाँ दोस्तों देखिएगा, तो यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया, ग्रामीण ऋणग्रस्तता। ग्रामीण ऋणग्रस्तता कैसे फैला, कैसे फैला, क्योंकि जब भी कभी फ़सल नष्ट हो जाती थी तो ब्रिटिशर्स कहते हमें तो लगान चाहिए, हमें तो लगान चाहिए। ठीक है भाई, अब लगान देना है ब्रिटिशर्स को, क्या करेगा? तो व्यक्ति गया साहूकार के पास, कहा कि महाजन पैसा दे दी, हम जमीन गिरवी रख ली, जमीन को गिरवी रखा, उसे पैसा लिया, पैसा लेकर के क्या ब्रिटिशर सबको लगान दिया। अब अगले साल मान लीजिए कि ठीक ठाक बारिश हुई, खेती बाड़ी किया, जब खेती बाड़ी किया तो ब्रिटिशवा फिर पहुँच गया कि लगान द लगान, और अब की बात दूसर का वो महाजन भी पहुँचा था, सूद द सूद, हम प्रिंसिपल तो ना दे पैबई तो हमरा पता बाटे सूदवा तो द। अब किसानवा का कहताटे, ल ब्रिटिशर्स लगान भी ल और ल महाजन सूद ल। अब ओकरा बाद बच गल कितना, पाँच किलो अनाज। अब पाँच किलो अनाज में पूरा साल खाई। समझ में आ रहा है? समझ में आया कि नहीं समझ में आ रहा है? तो ये जो आर्थिक शोषण हुआ, इस आर्थिक शोषण ने क्या, जी हाँ दोस्तों, अठारह के विद्रोह को जन्म दिया था। क्लियर है सबका? अरे क्लियर है सबका? क्लियर हो गया? सबका क्लियर हुआ? आर्थिक कारण समझ में आ गया मुझे लगता है। आर्थिक कारण में तो अब कोई डाउट नहीं रहा होगा। अरे लेक्चर समझ में आ रहा है ना? <laughs> लेक्चर समझ में आ रहा है कि नहीं? ठीक है, नहीं तो कहे तो शॉर्ट कर दें, शॉर्ट कर दें। ज्यादा लंबा खींच रहा हो तो शॉर्ट कर दिया जाए, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, एक बच्चा कह भी रहा है कि सर थोड़ा शॉर्ट में पढ़ाइए। चलिए, अब गोवा होगा तो पता नहीं है, गोवा होगा तो पता नहीं है कि गोवा में क्या हो रहा है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ठीक ना, तो अठारह का विद्रोह चल रहा था। अठारह का विद्रोह मैं आपको पढ़ा रहा था और अठारह के विद्रोह में आपको क्या पढ़ाया जी कि दोस्तों कहाँ पे, तो लॉर्ड कैनिंग के टाइम पीरियड में हुआ था। लॉर्ड कैनिंग दोस्तों देखिए किसके समय में दोस्तों, लॉर्ड कैनिंग समय विद्रोह हुआ था। इसके पीछे कारण पूछा जाए तो कारण क्या थे, कई सारे कारण थे। जैसे पहला कारण क्या, तो जी हाँ दोस्तों राजनीतिक कारण था। ये भी आपको पूरा क्लियर हो चुका है। राजनीतिक कारण क्या, पूरा कंसेप्ट क्लियर है। दूसरा कारण क्या था जी, तो आर्थिक कारण था, आर्थिक कारण था, क्लियर है। आर्थिक कारण का भी कंसेप्ट क्लियर है। तीसरा कौन सा, तो सामाजिक और धार्मिक कारण था, सामाजिक, सामाजिक एवं एवं धार्मिक कारण था। सामाजिक एवं क्या था जी, धार्मिक कारण, ठीक ना। ये तीसरा सबसे मेजर कारण था, ठीक है, सामाजिक एवं धार्मिक कारण, ठीक है ना। सामाजिक एवं धार्मिक कारण की बात करें तो याद रखिएगा, सामाजिक और धार्मिक कारण की बात किया जाए जैसे पहला कारण क्या था, तो जी हाँ दोस्तों देखिएगा ब्रिटिश नस्लवादी नीति। ब्रिटिश दोस्तों याद देखिएगा, ब्रिटिश नस्लवादी, नस्ल दोस्तों याद देखिएगा, नस्लवादी नीति, ठीक है ना, यानी ब्रिटिश रेशियल पॉलिसी। ब्रिटिश क्या था, रेशियल पॉलिसी, ठीक है ना, ब्रिटिश नस्लवादी नीति। अब नस्लवादी नीति क्या था, ये सब जो ब्रिटिशवा था सब, ये जो ब्रिटिश जो था, ब्रिटिश, ठीक ना, ये जो ब्रिटिश था ना जी, ये ब्रिटिश जो था अपना घर, ये इनका घर है, ठीक ना, ये इनका घर है, ठीक ना, ये इनका घर है, मान लीजिए यहीं पर रहता है सब, ठीक ना। ये अपने घर के बाहर यहाँ पर लिख देता था, दरवाजे पर क्या लिख देता था, dogs and Indians are not allowed, dogs and Indians, dogs याद रखिएगा, dogs and Indians, dogs and Indians are not allowed, not allowed लिखता था। क्या लिखता था दोस्तों, not allowed, ठीक है, dogs and Indians are not allowed. अरे क्लियर है, अरे समझ में आ रहा है इसका मतलब क्या है, dogs and Indians are not allowed, भारतीय और कुत्ता, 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 कुकुर, अरे कुकुर समझ में आता, कुकुर, ठीक है ना, ये जो कुकुर था, कुकुर, ये जो कुकुर था, याद रखिएगा, ये जो कुकुर था ना, कुकुर, ठीक है ना, यानी भारतीयों की तुलना इस कुत्ते से कर दिया था, कुत्ते से। समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है, इस भारतीयों की तुलना किससे कर दी थी, कुत्ते से कर दी थी, कुत्ते से। समझ में आ रहा है, यानी कहते थे कि भारतीय जो भारतीय है वो कुत्ता के समान है। समझ में आ रहा है, इतने मतलब बदमाश थे वो सब जो है, यानी भारतीय की तुलना किससे कर दी, कुत्ते से। अब ये जो है यहाँ पे जो है, जो भारतीय है, जो ये इंडियंस है, ये इंडियंस कहता था कि अरे हमारी तो तुलना कुत्ता से करता है सब ब्रिटिशर्स। ब्रिटिशर्स जो है हमारी तुलना किससे करता है, कुत्ते से करता है। तो ये जो भेदभाव करता है तो इसने खाई पैदा कर दिया, खाई, खाई। समझ में आ रहा है किसके बीच में है, ब्रिटिश और इंडियंस के बीच में खाई पैदा कर दिया कि हम दोनों कभी नहीं मिल सकते, हम दोनों कभी नहीं मिल सकते, हमारी संस्कृति भी नहीं मिल सकती, ना तो हमारा कल्चर मिलेगा, कुछ नहीं मिल सकता। ये विदेशी है, आक्रमणकारी है, ये लूटपाट करने आया है, नस्लवाद फैलाता है, ये पूरा भारतीयों के दिमाग में घुस गया था। समझ में आ रहा है? यानी पहला क्या था, सामाजिक धार्मिक कारणों में क्या, तो जी हाँ दोस्तों देखिएगा, जी हाँ दोस्तों, सामाजिक और धार्मिक कारणों में ब्रिटिश नस्लवादी नीति, यानी dogs and Indians are not allowed, भारतीय कुत्ता दोनों अंदर आना मना है, एक कुत्ता और भारतीय दोनों क्या है, बराबर है। ठीक है, अरे क्लियर हो गया सबका, सबका क्लियर है। नहीं, भारतीय कुत्ता दोनों क्या है, अंदर आना मना है। ये स्टेटमेंट इस बात को बता रहा था कि इस ये स्टेटमेंट इस बात को बता रहा था कि जी हाँ दोस्तों, जी हाँ दोस्तों, देखिएगा कि भारतीय और जो कुत्ते हैं दोनों बराबर हैं और उसे नस्लवाद का शिकार माना जाता है। ठीक है, सामाजिक एवं धार्मिक कारण लिखे, सामाजिक एवं धार्मिक कारण में धार्मिक कारण चल रहा है। इसमें पहला पॉइंट आपने क्या किया जी? पहला पॉइंट आपने किया नस्लवादी नीति। याद होता जा रहा है कि नहीं? नस्लवादी नीति, ठीक ना। दूसरा क्या था जी? दूसरा था एगो एगो एक्ट पास किया था सब, जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट, ठीक ना। जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट दोस्तों याद देखिएगा, ये एक एक्ट पारित किया गया था, ब्रिटिशर्स ने एक एक्ट पारित किया था जिसका नाम क्या था? जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट, ठीक ना। एनलिस्टमेंट एक्ट पारित किया था, ठीक है। जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट 1856 पारित किया था। इस एक्ट में था क्या जी? इस एक्ट में क्या था कि ये जो भारतीय सैनिक है, ये जो भारतीय सैनिक है, ये जो भारतीय सैनिक है, याद रखिएगा भारतीय सैनिक है, ये जो भारतीय सैनिक है, ये क्या, ये जो सैनिक है दोस्तों याद रखिएगा, ये जो भारतीय सैनिक है, इस एक्ट के द्वारा क्या था जी? तो भारतीय सैनिक, सैनिक जो था, सैनिक जो था, अब कहां पे विदेश में अपनी सेवा देगा, विदेश में सेवा देगा, सेवा देगा। अरे क्लियर है? ठीक है, विदेश में क्या देगा? सेवा, ठीक है। अब यहाँ पे, अब यहाँ पे क्या हुआ, जो जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट था, जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट, इस एक्ट के द्वारा इन सभी भारतीय सैनिकों को क्या कहा कि ए सैनिक, अब आपको विदेश में यात्रा, मतलब विदेश में आपको जाना है और वहां पे हमारे लिए युद्ध करना है, ठीक है। और ये सब भारतीय सैनिक कहने लगे कि अरे बाप रे बाप, अरे बाप रे बाप, ये सब ब्रिटिशवा तो हमरा के समुंदर के यात्रा करा दी, इस समुंदर जैसे हम यात्रा करम समुंदर के, सब चुड़ैल, जितनी चुड़ैल है, भूत पिचास है, सब मेरे पीछे पड़ जाएंगी। ये इनका सोच था, ये इनका क्या था सोच था, इनका सोच क्या था, इनका सोच ये था कि अगर हम समुंदर की यात्रा करेंगे, अगर हम समुंदर की यात्रा करेंगे, ठीक ना, अगर हम समुंदर की यात्रा करेंगे, ये भारतीय सैनिक कहता था कि हमारे पीछे भूत पिचास चुड़ैल ये सब जो है हमारे पीछे पड़ जाएंगे, सपने में आएंगे, तो भैया रे हमें, हमें नहीं जाना है विदेश, हमें विदेश में सफर नहीं करना है, हम भारत में ठीक हैं। तो ये जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट को लेकर के ये सब क्या करता था, ये सब जो था कहीं ना कहीं जो था अंदर ही अंदर नाराज था।
अरे क्लियर है? अंदर ही अंदर सबका था, नाराज़ था, सब नाराज़ था। ये जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट एक्ट को लेकर क्या था? नाराज़ था, क्योंकि इसने कहीं ना कहीं दोस्तों याद देखिएगा भारतीय सैनिकों के अंदर घर दिया कि अगर हम समुद्र की यात्रा करेंगे तो महापाप करेंगे, समुद्र की यात्रा करेंगे तो महापाप करेंगे। चलिए एक तो ये हो गया, यानी सामाजिक धार्मिक कारणों में पहला कारण था नस्लवादी नीति, ये भी क्लियर है। नस्लवादी नीति पहला चीज याद हो रहा है, जल्दी बताइए। दूसरा क्या था? जी हाँ दोस्तों देखिएगा, जनरल सर्विस याद देखिएगा, general service, general service enlistment act 1856, समुद्र पार सेवा देना था, समुद्र पार सेवा किसको? सैनिकों को, याद रखिएगा। तीसरा सबसे मेजर कारण था, जी हाँ दोस्तों देखिएगा दोस्तों, सती प्रथा उन्मूलन याद रखिएगा, सती प्रथा, सती प्रथा उन्मूलन अधिनियम, सती प्रथा उन्मूलन अधिनियम अठारह छप्पन पास किया गया, ठीक है। ये अधिनियम तो बहुत अच्छा था। क्या लिख रहा है सर, आपकी क्लास में लगता है हम लोग साथ वर्तमान में क्या कह रही है, वर्तमान में हो रहा है, वर्तमान में हो रहा है, अच्छा अच्छा। सती प्रथा उन्मूलन अधिनियम की बात करें तो इस अधिनियम के तहत था क्या? ये नियम तो बहुत अच्छा पास किया था, ये तो बहुत अच्छा पास किया था। सती प्रथा उन्मूलन अधिनियम जो था ये बहुत ही अच्छा पारित किया गया था। अभी समाज के सुधार के लिए ब्रिटिश ने कुछ कदम तो उठाए, ठीक है, लेकिन समाज में, समाज का जो था ये कदम तो उठा लिया, लेकिन ये एक व्यक्ति है, कौन? हिंदू, कट्टर हिंदू है, ये कट्टर हिंदू है, ठीक है ना, ये जो कट्टर हिंदू है, ठीक है ना, ये कह रहा है हे ब्रिटिश तुमने हमारे रीति रिवाज में इंटरफेयर कर दिया। अरे ये जो समाज का जो कट्टर हिंदू था, हिंदू, ये कह रहा था कि आपने हमारे समाज में कैसे इंटरफेयर कर दिया, ठीक है ना, ये हमारा रिवाज है, अगर कोई विधवा हो जाती है तो उसको ज़िंदा जला देंगे हम लोग, ज़िंदा जला देंगे। समझ में आ रहा है, ठीक है ना। होता क्या था कि कोई विधवा हो जाती थी तो अब, अब, अब उसका पति को तो जलाना है, पति को जलाना है, अब उस औरत को भी जलाना है, तो कोई औरत ज़िंदा जलेगी तो का न करते थे, उसको खूब नशा देते थे, नशा मतलब भाँग वांग खिला देते थे, किसको? औरतिया सबको, ठीक है ना, ताकि पूरा नशा में रहे, खूब नशा में रहे, ठीक है। और उसको ले जाते थे और उसके पति को तो जलाते ही थे, उसके चिता पर उसको भी रखकर उसको भी जला देते थे। यही सती प्रथा। तो बताइए कितना बैड कस्टम था।
अरे क्लियर है? तो इसको समाप्त किया था किसने? ब्रिटिश ने। लेकिन समाज का जो कंजर्वेटिव पीपल था, कंजर्वेटिव ये कह रहा था कि ये ब्रिटिश तुमने अच्छा नहीं किया, परिणाम बुरा होगा। आपने एक मूवी देखी है वो आ, आमिर खान वाली, आमिर खान वाली जो उसमें और क्या नाम होता है, ज्वाला, ज्वाला नाम होता है उस लड़के, उसका हीरोइन का ज्वाला, याद है तुम्हें? वो जो आ, एक अठारह सौ संतावन का रिवोल्ट पे मूवी बनी थी आमिर खान की, उसमें अमीषा पटेल, हाँ अमीषा पटेल नाम था उसका, नाम होता है शायद ज्वाला नाम होता है। उसको सती करने के लिए ले जा रहा, उसका एक बुजुर्ग जो था पति था वो मर जाता है बेचारा वो जो है, तो उसी के साथ उसको जो है जलाने के लिए ले गए थे, याद आ रहा है? वही सती कस्टम था, ठीक ना। तो ये स, ये चीज तो सही थी, लेकिन चीज क्या था कि यहाँ पर इसे कहीं ना कहीं विरोध किया गया। एक और सबसे इंपॉर्टेंट था विधवा दोस्तों, देखिए विधवा, विधवा पुनर्विवाह, पुनर्विवाह अधिनियम ब्रिटिश ने पास किया ये विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह छप्पन अधिनियम दोस्तों देखिएगा, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम अठारह सौ छप्पन दोस्तों याद रखिएगा। अब ये क्या था, ये दोनों कानून बहुत अच्छे थे, ये दोनों कानून बहुत अच्छे थे। जो स्त्री विधवा हो गई अब उसकी दूसरी शादी कर दिया जाए, दूसरी शादी कर दिया जाए, उसका घर बस जाए बेचारी का, तो ये कानून पास किया किसने? ब्रिटिशर्स ने। कानून तो बहुत सही था, लेकिन ये फिर से समाज का कंजर्वेटिव पीपल कहा है जो विधवा हो गई उसकी शादी नहीं हो सकती। आज भी ऐसे ऐसे समुदाय हैं, ऐसा ऐसा ग्रुप है कि अगर महिला विधवा हो गई तो जिंदगी भर सफेद साड़ी में अपनी जिंदगी व्यतीत कर देती है। समझ में आ रहा है? जो सबसे खराब है, क्लियर है? यानी इस कानून के तहत दोस्तों देखिएगा उनको क्या किया गया, प्रमोट किया गया, ठीक है। ये कानून सही थे, लेकिन समाज का कंजर्वेटिव पीपल्स क्या विरोध कर रहा था। एक और सबसे लिख लीजिए, ईसाई मिशनरी, ईसाई मिशनरी का भारत में आगमन है, ईसाई मिशनरी का आगमन। अब ये क्या करेगा जी, ईसाई मिशनरी क्या करेगा आकर? ये ईसाई मिशनरी जो आ रहे तो क्या करेगा, धर्म परिवर्तन। अरे धर्म का परिवर्तन करेगा ना जी, अरे धर्म परिवर्तन करेगा, ठीक है। अब एक हिंदू है बेचारा, बहुत कमजोर है, ठीक है ना, बहुत कमजोर है, उसके पास कुछ खाने के लिए भी नहीं है, तो ईसाई मिशनरी आके कह रहा है ए हिंदू का करता है, ई कोई धर्म बाटे, आवा क्रिश्चियनिटी में तोहरा के पैसा दे हम, तोहरा के खाना दे हम, तोहरा के ई दे हम, ऊ दे हम, खूब नौकरी दे हम, चाकरी दे हम, समझ में आ रहा है ना। तो इसको बेचारे को क्या बना दिया, ईसाई बना दिया गया। धर्म परिवर्तन कर कर के ईसाई बनाया गया, ठीक है। और ये किसने, ईसाई मिशनरियों ने, ठीक है। तो अब जो भारतीय लोग थे, जो चालाक था, चालाक जो मुस्लिम था, जो बहुत ही चालाक था, वो कह रहा था कि रे हो, अब तो हम धर्म में खतरा में पड़ गई, अब तो हम धर्म खतरा में पड़ गई। जैसे कोई ईसाई मिशनरी दिखते थे उनसे दूर भागने लगे। कौन? भारतीय। क्लियर है? तो कहीं ना कहीं दोस्तों देखिएगा इन सब का विरोध करने लगे और विरोध करने के साथ साथ इनसे दूर होने लगे। तो ये कहीं ना कहीं अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का दोस्तों देखिए, ये अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की क्या थी, पृष्ठभूमि थी। क्लियर है?
चलिए, हाँ ये सब ब्रिटिश लाए थे, ब्रिटिश लाए थे, ब्रिटिश लाए थे, ये सब ब्रिटिश लाए थे, ब्रिटिश के द्वारा लाया गया था, ठीक ना। चलिए, तो हमारे पास जो लगभग लगभग यहाँ तो हो चुका है। नेक्स्ट डाले, कारण डालिए, नेक्स्ट कारण लिखिए। नेक्स्ट कारण क्या था जी? राजनीतिक हो गया, आर्थिक हो गया, सामाजिक, धार्मिक हो गया। अगला कारण था सैन्य कारण। सैन्य कारण, सैन्य कारण क्या था? तो जी हाँ दोस्तों देखिएगा, भारतीय सैनिकों के साथ भेदभाव, भारतीय सैनिकों के साथ क्या भेदभाव, सैनिकों के साथ भेदभाव, discrimination with Indian soldiers, discrimination with Indian soldiers, भारतीय सैनिकों के साथ क्या भेदभाव, भेदभाव, समझ में आ रहा है, क्लियर है। अब मान लीजिए ये एक भारतीय सैनिक है, ये एक भारतीय सैनिक है, ठीक है, इस भारतीय सैनिक के साथ क्या छोटा पोस्ट दिया जाता था, छोटा पोस्ट, लिख लो इसको तो कंप्लीट कर लें, छोटा पोस्ट दिया जाता था, छोटा पोस्ट, ठीक है ना जी, छोटा पोस्ट, फिर छोटा पोस्ट दिया जाता था, बात की भला, छोटा पोस्ट, ठीक है। वेतन कम दिया जाता था, वेतन कम, ठीक है ना। हथियार घटिया दिए जाते थे, हथियार, हथियार क्या घटिया देते थे, ठीक है, ऐसे में आ रहा है, घटिया हथियार देते थे, वेतन भी कम देते थे, छोटा पोस्ट देते थे। तो जो भेदभाव करते थे भारतीय सैनिकों के साथ, ये कहीं ना कहीं भारतीयों के अंदर क्या था, गुस्सा, ठीक है, कि जब युद्ध, जब हम काम बराबर कर रहे हैं तो वेतन बराबर मिले अंग्रेजों के अकॉर्डिंग, हमें पोस्ट भी अच्छा मिले, हमें सैलरी भी अच्छी मिले, ठीक है। तो ये भारतीय सैनिकों के साथ क्या था, जो भेदभाव होता था, इससे भारतीय क्या थे, सैनिक क्या थे, नाराज थे। भारतीय सैनिक क्या थे, नाराज, ठीक है। अब कल करेंगे, कल करेंगे तात्कालिक कारण, कल तात्कालिक कारण से शुरू करेंगे, कल इसको क्लोज करेंगे, ठीक है। अरे कराया तो था एमसीक्यू, कहाँ थी सोनाली जी, सोनाली जी कहाँ रह गई थी? संडे को मैराथन लिया था एक बजे से दो बजे तक, दो घंटा प्रैक्टिस कराया था, कहाँ रह गई थी आप जो है, कहाँ रह गई थी जी सोनाली जी? संडे को यूट्यूब पे मैराथन में सारा हिस्ट्री ना कराया था, जितना पढ़ाया था, कहाँ रह गई थी? चले ठीक है, तो बाकी अब आपको जो है कल करेंगे। हाँ, एक इंफॉर्मेशन सुन लीजिए, जी हाँ दोस्तों सुन लीजिए, अगर आप 68 बीपीएससी, 69 बीपीएससी तैयारी कर रहे हैं, 69 बीपीएससी देना है, तो जिसको भी हमारे साथ जुड़ना, कल से बैच शुरू करने जा रहे हैं। कल से बैच का होगा, शुरू होगा, कल से बैच शुरू होगा, ठीक ना। कौन सा बैच शुरू होगा तो लिख लीजिए तक्षशिला 2.0, तक्षशिला, तक्षशिला कौन सा 2.0, ठीक ना। तक्षशिला दोस्तों याद है, तक्षशिला, तक्षशिला 2.0 बैच हम लोग शुरू करेंगे, 2.0 शुरू करेंगे। इसकी फीस कितनी है तो इसकी फीस है मात्र 1760 रुपया फीस है। अगर आपको लगता है कि यस ज्वाइन करना चाहिए, लगता क्या, मुझे तो लगता है ज्वाइन करना ही चाहिए। अगर आपको एग्जाम निकालना है, ऑफिसर बनना है, तो मैं आपके साथ खड़ा हूं चट्टान की तरह। कल से बैच शुरू, तक्षशिला 2.0, फीस है 1760, ठीक है ना। और दोस्तों याद रखिएगा, इसके लिए कोड का, कोडवा का है, कोडवा, कोडवा पता है कि नहीं, कोड आप लोग ने जब बैच परचेज किया हो तो कोई ना कोई कोड लगाया होगा, लगाया था ना कोड, तो अब वो कोड ना करके भाई हमारा कोड भी यूज कर लीजिए। तो कोड क्या है, वाई टू फोर टू है, ये मेरा कोड है, इस कोड का यूज करके आप ये बैच ले सकते हैं। कल से मुलाकात करेंगे आपसे, ठीक ना, ठीक है। चलिए ओके बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों। तो आप कोड लगा लीजिएगा, फाउंडेशन है, ये फाउंडेशन बैच है, यस ये फाउंडेशन बैच है, ये फाउंडेशन बैच है, ये फाउंडेशन बैच है। कल से शुरू होगा, कल से शुरू होगा। इस बैच में मैं जो सब्जेक्ट पढ़ाऊंगा, मेरे पास जो है, मेरे पास क्या क्या है इसमें, मेरे पास दो सब्जेक्ट है, पहला History है और दूसरा कौन सा, ज्योग्राफी है। इसमें दो सब्जेक्ट तो सबसे बड़े बड़े सब्जेक्ट तो मेरे पास ही है, History और ज्योग्राफी मेरे पास है, ठीक है ना। अरे बाकी और भी सारे सब्जेक्ट होंगे, मतलब पॉलिटी भी होगा, इकोनॉमिक्स भी होगा, साइंस भी होगा, Bihar स्पेशल भी होगा, ठीक है ना, मैथ भी होगा, करंट अफेयर्स भी होगा इसमें। तो इन सारे सब्जेक्ट में मेरे पास अकेले दो सब्जेक्ट है, ठीक है। चलिए पॉलिटी भी होगा, सबको सारे सब्जेक्ट होंगे भाई, ठीक है, ठीक है। चलिए तो आज के तक काफी, ओके बाय, टेक केयर। ऑब्जेक्टिव के लिए शुरू में ही बुक बता दिया है, जेफ, जेफ जी बुक बता चुका हूं ऑलरेडी, शुरू में ही बता चुका हूं, ठीक है ना। चलिए I hope कि मुझे लगता है कि बहुत सारे बच्चे जिनको बीपीएससी देना, 69 बीपीएससी देना है, मेरे साथ सिर्फ दो महीने मेहनत कर लो, तुम्हारा पीटी निकलवा दूंगा कंफर्म। ये कंफर्म है, ये दावे के साथ है कि पीटी निकलवा दूंगा कंफर्म। मेहनत इतना करेंगे ना आपके साथ ना, अगर आप मेरे साथ मेहनत करने तैयार हैं तो समझ लीजिए कि दिन रात एक कर देंगे, आने वाले दो महीने में पूरा दिन रात एक कर देंगे, ठीक है। चलिए ओके बाय, टेक केयर।
मेंस के लिए तो फिर आगे तैयारी कराएँगे ना जी, मेंस के लिए आगे तैयारी कराएँगे, ठीक है। अरे टीचर कहाँ है ना निकलेगा सीता राज जी, टीचर कहाँ है? टीचर तो आपको बना, अगर आपको मेरे से पढ़ने पे कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है श्वेता जी, इतना आपको लेक्चर दे रहा हूँ, इतना समझा समझा कर पूरा लेक्चर दे रहा हूँ, कंटेंट दे रहा हूँ, पीडीएफ दे रहा हूँ, आपके डाउट्स ले रहा हूँ, तो अब तो कॉन्फिडेंस आना चाहिए, ठीक है ना। चलो ठीक है ना, ओके बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।